बोलते हैं कि उससे मत मंगाइए, बिगड़ जाएगा, वो भी चेक करने लगेगा। जब राजधानी की गवर्नमेंट सरकार खुद राजधानी में एक के साथ एक स्कीम ला रही है तो युवाओं को इतना अनुभव नहीं है, नशे में मजा आया, उन्होंने नशे में लिप्त हो गए। इसीलिए हम लोग जन जागरूक अभियान चला रहे हैं। हम कई कहे, हमारा हर सरकार से विरोध है, केवल एक सरकार से नहीं है। हम इस अभियान को आज जंतर मंतर से शुरू कर रहे हैं, पूरे भारत में हम इस अभियान को चलाएंगे, यहाँ नहीं रुकेंगे।
यहाँ नहीं रुकेंगे।
हम लोग इस कैंपेन को अभी बिहार में करेंगे। बिहार में जो ब्लैक दारू और गलत शराब से लोगों की जान गई, उस पर भी हम लोगों को जागरूक करेंगे, युवाओं को भी जागरूक कर रहे हैं। सरकारें फेल हो रही, सरकारों को जगाने का भी कार्य हम लोग कर रहे हैं। ये कम से कम अगर वो पीना चाहते।
किसी भी चीज़ के लिए जब भी होता है, अगर आप सुरक्षा की बात कर रहे हैं तो इस देश में शराब पीना कोई भी किसी का अधिकार नहीं है, लेकिन सरकार जिस तरह से इसको बढ़ावा दे रही है वो बहुत ही गलत है। हर कॉलेजेस के बाहर, सड़कों के बाहर, हाईवेज के बाहर जिस तरह से शराब के ठेके खुले हैं, कॉलेजों के बाहर जिस तरह से सिगरेट और मसाले के धूम्रपानों की दुकानें खुली हैं, क्या ये सुरक्षा है? ये एक साजिश है जिससे युवा पीढ़ी को अंधकार में धकेला जाए, उसके परि
नमस्कार, मैं ज्योति यादव आप सभी का National Dastak पर स्वागत करती हूं। दरअसल इस वक्त मैं जंतर मंतर पे मौजूद हूं। होर्डिंग से शुरुआत करना चाहूंगी कि एक ही मुद्दा, एक ही नारा, नशा मुक्त हो देश हमारा। नशे को लेकर यहां पर एक जागरूकता फैलाई जा रही है, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि ये जो आंकड़े हैं नशे में ग्रस्त लोगों के, वो कितने बढ़ते जा रहे हैं। हालांकि मैंने इस पर ग्राउंड रिपोर्टिंग भी करी थी, तो बिना देर करे शुरू करना चाहूँगी। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम अभिषेक दुबे है।
अभिषेक दुबे जी, क्या कहना चाहेंगे, सच में लग रहा है नशा इतना बढ़ गया है?
बिल्कुल बढ़ गया है। आए दिन आप देख रहे हैं जितने एक्सीडेंट होते हैं। अभी आपने एक महिला का देखा होगा एक्सीडेंट, उसे बलेनो कार से खींचते हुए ले गए थे। कहीं ना कहीं उसमें भी नशे का इन्वॉल्वमेंट था। पूरे देश में, और ये देश की राजधानी है दिल्ली, दिल्ली का तो सबसे बुरा हाल है। जब से दिल्ली के मुख्यमंत्री ने यहाँ पे एक के साथ एक निक्कर पॉलिसी लाई, जिसमें दारू एक के साथ एक free मिलना, ऑफर आते ही, और सबसे ऑफर के साथ साथ ठीका भी कॉलेजों के बगल में, इंस्टीट्यूट के बगल में खोला गया, तो युवाओं को लगा एक बार चेक करते हैं।
Buy one get one free का ऑफर
जैसे विशाल मेगावाट और बहुत बड़े मॉलों में ऑफर आता है, ऐसे होल्डिंग पोस्टर के साथ केजरीवाल को प्रचार करने में बड़ा मजा आता है।
तो उन्होंने कहा तो था नहीं पीना मत पीजिए, हमने थोड़ी कहा जाके पीजिए।
तो भैया ऑफर वाली चीज इंडिया है, युवाओं को लगा चेक करना चाहिए। जब सरकार कह रही है एक के साथ एक फ्री है, युवाओं को पहले से भी थे। अब युवाओं को क्या होता है कि वो देखते हैं, जैसे गाड़ी घर का परिवार का कोई सदस्य सुरती खाता है, अगर वो मंगाता है तो घर के युवाओं को कहीं ना कहीं असर पड़ता है। इसीलिए बड़े बुजुर्ग बोलते हैं कि उससे मत मंगाइए, बिगड़ जाएगा, वो भी चेक करने लगेगा। जब राजधानी की गवर्नमेंट सरकार खुद राजधानी में एक के साथ एक स्कीम ला रही है तो युवाओं को इतना वो अनुभव नहीं है, नशे में मजा आया, उन्होंने नशे में लिप्त हो गए। इसीलिए हम लोग जन जागरूक अभियान चला रहे हैं। हम कई कॉलेजों में गए हैं, कैंपेन भी चला रहे हैं। आज जंतर मंतर पे हम सोई हुई दिल्ली सरकार को जगाने के लिए एक यहाँ पे धरना प्रदर्शन भी।
लेकिन लोग तो कहेंगे उनकी स्वैच्छिक इच्छा है ना कि उन्हें पीना है नहीं, ये उनका स्वयं का निर्णय है।
स्वयं का निर्णय है तो सरकार रोज जो हॉलीडेज थे उसको भी कम कर दिया।
हाँ,
सरकार को इतना पैसे और कहीं से भी गवर्नमेंट को पैसा आता है, बहुत चीज़ें हैं, पेट्रोल है, डीजल है, बहुत सारी अर्थव्यवस्था है। क्या सारे दिल्ली की राजधानी से पूरे वर्ल्ड में मैसेज जाता है, देश की राजधानी में गोवा बनाने का कार्य किया जा रहा था, बीच में स्कूल कॉलेज हर जगह निक्कर पॉलिसी लागू कर दी गई। इससे क्या असर पड़ेगा युवाओं को? आप देखिए, आप देखेंगे जो छोटे छोटे बच्चे यहाँ पे पैसे मांगते हैं, जो भीख मांगते हैं, वो देखिए गुटखा भर रखे मुंह में, नशे, बीड़ी, सिगरेट। इससे हमारे युवा पीढ़ी पे कितना असर पड़ेगा। देश की राजधानी जगह जगह देखो कोई पान खा के थूक रखा है, ये राजधानी का हाल है। राजधानी का मुख्यमंत्री खुद बर्बाद करने में लगा है युवाओं को। सबसे पहली तो उनकी पॉलिसी है। और देखिए बिहार, बिहार में भी वही हाल है। आप देख रहे हैं बिहार सरकार ने बंद कर रखा है, लेकिन बाद भी रोज लोग मर रहे हैं।
बैन है ना वहां तो बिहार में,
हमारा हर सरकार से विरोध है, केवल एक सरकार से नहीं है। हम इस अभियान को आज जंतर मंतर से शुरू कर रहे हैं, पूरे भारत में हम इस अभियान को चलाएंगे, यहाँ नहीं रुकेंगे।
यहाँ नहीं रुकेंगे।
हम लोग इस कैंपेन को अभी बिहार में करेंगे। बिहार में जो ब्लैक दारू और गलत शराब से लोगों की जान गई, उस पर भी हम लोगों को जागरूक करेंगे, युवाओं को भी जागरूक कर रहे हैं। सरकारें फेल हो रही, सरकारों को जगाने का भी कार्य हम लोग कर रहे हैं। ये कम से कम अगर वो पीना चाहता है तो उसका रेट इतना महंगा करिए कि आम आदमी ले ही ना पाए।
तो सरकार को फायदा कैसे होगा?
सरकार फायदे के लिए देश के युवाओं को बर्बाद कर देगा, उसके भविष्य के साथ खेलेगा, ये कहाँ का न्याय है? कैसी सरकार, ऐसी सरकार नहीं चाहिए। वो आप बात करते हो वर्ल्ड क्लास शिक्षा मॉडल की और दे रहे हो वर्ल्ड क्लास दारू की दुकानें। गजब की महिलाओं की अलग लाइन लगा दिया इन्होंने, देखा आपने?
पिंक बूथ, पिंक बूथ, महिलाएं भी तो बराबर है ना, बराबरी का अधिकार दे रहे हैं।
सोचिए ये क्या है। दिन बाद अधिकार दे रहे हैं, बच्चे होंगे तो पता चले निप्पल के स्थान पे जो दूध दिया जाता है वो देने लगेंगे। जब महिलाएं पियेंगी तो वो अपने बच्चों को कैसे सुधारेंगे, आप बताइए ना।
हाँ,
जब महिलाओं को कि कोई छेड़ेगा नहीं, आप दूसरी लाइन में जाइए तो उससे भी बढ़ावा दे रहे हैं ना आप। जो लाज लज्जा हमारी जो संस्कृति उसे खत्म कर दिया ना आपने,
तो किसने किया? सरकार ने किया है।
सरकार ने किया है,
सरकार कह रही जनता ने खुद किया है।
जनता ने कहा किया, सरकार ने किया कि अरे भाई है तो आप उसमें रूल लगाइए, तो आपने क्या किया कि एक अलग लाइन ही लगा दिया। अरे बंद करिए भाई, देश की राजधानी है उसी को दीजिए जो बड़े हाई फाई हैं। आप नए नौजवान, हम तो कहने जो अठारह साल है उसे तीस साल करिए, कम से कम वो अपनी जो शिक्षा व्यवस्था है उसे एक शिक्षित हो जाए। तब भी आप अठारह साल उसके बाद जो छुट्टियाँ मिल रही हैं हॉलीडे, उसको भी कम करते जा रहे हो कि चलो आज छुट्टी है तो आज इंजॉय कर लो बेटा, आज भी खुला रहेगा, ठीक है।
हाँ, छुट्टियां भी खराब कर रहे हैं। क्या नाम है आपका?
अविरल।
आप भी युवा हैं, क्या राय है आपकी इस बारे में?
मुझे लगता है जिस तरीके से ARVINDKEJARIWAL जी ने एक के साथ एक फ्री की स्कीम लगाई है, निकाली है, उससे कहीं ना कहीं नेगेटिव इम्पैक्ट हाँ निकाली थी, फिर भी उसमें आप देखेंगे जो लोग उसके आदी हो गए आज भी वो चाहे कोई सी भी शराब हो अगर उसकी सपोज उसकी वैल्यू थी दो रुपए की और आज अगर वो पाँच की भी कर दे, तो जो युवा है जो दिन भर कमा रहा है या फिर जो मध्यम वर्गीय परिवार से आ रहा है या फिर जो गरीब परिवार से आ रहा है, वो अपनी जो भी दिन भर की कमाई होती है, जो उनकी सैलरी आती है, मुझे लगता है वो पूरा या तो वो महीने का स्टॉक रख लेते हैं।
अब तो बंद हो गई ना, निकाली थी। हाँ,
और
हाँ, मतलब आप कह रहे हैं मुफ्त करके लत लगा दी है सरकार ने,
बिल्कुल लत लगी है आज के युवा पीढ़ी जो है, जो जिसको अपने एक अपने एक अच्छे डायरेक्शन की तरफ जाना चाहिए, वो कहीं ना कहीं नशे की ओर जाती रही।
ग्रस्त हो गए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल हो गया।
अच्छा, आपने कहाँ देखा? अभी जो पढ़ने वाले हैं वो तो पढ़ ही रहे हैं ना, नशे में कौन ग्रस्त है?
आप आप यहाँ पे इग्नू कॉलेज जानते होंगे, राइट? इग्नू कॉलेज में आप जाते हैं, नेपसराय एक जगह पड़ती है। आप नेपसराय में की तरफ जैसे ही टर्न लेंगे शाम की टाइम में, आपको ट्रैफिक जो मिलेगा वहाँ पे वो पूरा शराबियों का मिलेगा। आपको पूरी लंबी सी लाइन, आपको लगेगा आप वैष्णो देवी आ गई हैं, इतनी लंबी लाइन लगती है युवाओं की। और
मतलब शराब के ठेके के साइड।
बिल्कुल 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 बहुत खतरनाक। और वो वहाँ का आज की डेट में जो ट्रैफिक का प्रॉब्लम है वो बेसिकली उस ठेके की वजह से है। इग्नू के स्टूडेंट्स आते हैं, पढ़ाई करते हैं दिन भर, शाम को आते हैं वहाँ पे शराब खरीदते हैं, और उससे इतनी बेहतरीन भीड़ लगती है कि मतलब आप देख के आपका मन एकदम खुश हो जाएगा।
हाँ, तो देखिए कह रहे हैं सरकार अपने फायदे के लिए क्या क्या कर रही है, सरकार का इतना जोर है, युवा हुआ कमजोर है। तो देखिए हम लोग और लोगों से भी बातचीत करेंगे।
कम से कम इतना तो सोचिए, इतना तो सोचिए आप कि दिल्ली सरकार में दिल्ली सरकार में जिस तरह से आपके
अनुभव जी।
shambhu जी आए
हम्म, तो देखिए जन जन की है यही पुकार, नशे को बंद करे सरकार। नशे को लिए जिम्मेदार सरकार को बता दिया आप लोगों ने। अनुभव द्विवेदी जी,
जी। जब रेवेन्यू सरकार ये कहती है कि उसका अर्थ, उसका देश, वित्त मंत्री जी चलती ही उसी के इशारों से हैं, तो निश्चित रूप से पॉइंट आउट सरकार से किया जाएगा। सरकार की सह की दम पर ही नशा को बढ़ावा मिला है इस देश में, तो निश्चित रूप से इसके लिए सरकार ही जिम्मेदार है।
स्वेच्छा है ये प्रति व्यक्ति की, वो पीना चाहता है या नहीं है उसके लिए वो जिम्मेदार है।
नहीं नहीं नहीं, किसी भी चीज़ के लिए जब भी होता है, अगर आप सुरक्षा की बात कर रहे हैं तो इस देश में शराब पीना कोई भी किसी का अधिकार नहीं है, लेकिन सरकार जिस तरह से इसको बढ़ावा दे रही है वो बहुत ही गलत है। हर कॉलेजेस के बाहर, सड़कों के बाहर, हाईवेज के बाहर जिस तरह से शराब के ठेके खुले हैं, कॉलेजों के बाहर जिस तरह से सिगरेट और मसाले के धूम्रपानों की दुकानें खुली हैं, क्या ये सुरक्षा है? ये एक साजिश है जिससे युवा पीढ़ी को अंधकार में धकेला जाए, उसके परिवार को ख़त्म किया जाए और उस देश को ख़त्म किया जाए।
एक छोटा सा सवाल है कि क्या रेलवे फाटक को हटा देना चाहिए और रेलवे की लाइंस को खुला रहने देना चाहिए, लोग निकले और स्वेच्छा से कुछ भी कर लें? क्या सुसाइड को हमें फ्री कर देना चाहिए? हमें नहीं मानना चाहिए कि वो एक अपराध की श्रेणी में है? क्या हमें गड्ढे खोदने चाहिए और लोगों को बोलना चाहिए आप इनमें गिरो क्योंकि आपकी स्वेच्छा है? ये एक अजीब से माहौल बनाया हुआ है जहाँ पर शराब या दूसरे नशों को करना फैशन या स्वेच्छा और स्वतंत्रता से जोड़ दिया जाता है। यहाँ ये सवाल हम सरकार से करना चाहते हैं कि आप ऐसी परिभाषाएं गांठ कैसे रहे हैं? आप ऐसे माहौल में हमें ले जा कैसे रहे हैं? आप कैसे कह सकते हैं कि आप रॉबिन हुड हैं, भाई हम राजस्व लेंगे और आपको फ्री एजुकेशन देंगे। एजुकेशन का क्या मतलब है? शिक्षा नीति का क्या मतलब है? लोगों को सही रास्ते पर ले जाना या उन्हें बताना कि ठेके कहते हैं, ठेके पे आओ या पब्स में आओ, ऐसा कुछ है क्या? हमारे पास परिभाषा ही हमें गलत दी जा रही है, इसीलिए हम मानते हैं कि इस सब का जिम्मेदार
सब कुछ तो मुफ्त दिया था ना सरकार ने, बिजली, पानी, शिक्षा, स्वास्थ्य सब कुछ मुफ्त, तो एक ठेके भी मुफ्त में क्या दिक्कत थी?
हम ठेके मुफ्त में नहीं चाहते, हम कोई भी चीज़, हमारा युवा कुछ मुफ्त में नहीं चाहता, हम भिखारी नहीं है। आप हमें सिर्फ आगे बढ़ने के मौके दें और मुश्किलें कम कर लें। मेरे को एक सीन याद आता है कि जब फार्मर्स प्रोटेस्ट के दौरान दिल्ली में घुसने की कोशिश कर रहे थे तो सड़कें खोदी गई थी और सलाखें लगाई गई थी, राइट? क्या वो सही काम था? ये पत्रकार साहिबा आपको बताना पड़ेगा, क्या वो सही था? अगर आपका कॉन्शियस कहता है कि वो सही नहीं था तो ठेके खोलना भी सही नहीं है।
अच्छा, अब तक आप लोगों को लगता है कि देश का युवा जो है नशे में ग्रस्त है?
हाँ, हमें लगता है कि युवाओं को ये दिया जा रहा है, युवा भी आगे बढ़ना चाहते हैं। मैं बहुत सारे लोगों से मिलती हूँ जो ये कहना चाहते हैं कि वो आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन ऐसा करते हैं, जो ये कहना चाहते हैं कि वो परेशानियों के वश ऐसा करना चाहते हैं, जब उन्हें सही मौके नहीं मिलते, जब उन्हें सही मौके नहीं मिलते तब वो ऐसा करते हैं। हालांकि ये भी एक बहाना है, हमें अपनी बुराइयों से लड़ना ही होगा। सही शिक्षा नीति है जो हमें सिखाए अच्छाई की ओर जाना, तमसो मा ज्योतिर्गमय ऐसा ही कहते हैं, जो हमें ले जाए रोशनी की ओर। अगर केजरीवाल सरकार या हमारे प्यारे modi जी ऐसा कुछ करते हैं तो वो योग्य है, सम्मानजनक है, और अगर इसके विरुद्ध कोई भी सरकार कोई भी पॉलिसी लाती है तो वो हमें स्वीकार्य नहीं है। हम अपनी आखिरी सांस तक शराब, नशा और ऐसी सामाजिक कुरीतियों के विरुद्ध लड़ते रहेंगे।
अच्छा, आपको कब ऐसा लगा कि इस मुहिम में शामिल होना चाहिए?
मैं समझा नहीं आपका सवाल।
आपको कब ऐसा लगा कि नशा मुक्ति के लिए खड़ा होना बेहद जरूरी है?
जब मुझे ये समझ में आया कि सरकार किस शह पर या सरकार की मंशा क्या है, तब से मैं इस मुहिम से जुड़ा हुआ हूँ। और मैंने अपने संगठन के माध्यम से दो हज़ार अठारह में भी इस, इस संगठन मतलब इस नशे के खिलाफ मैंने आंदोलन किया था। हाँ। और आज भी मैं पुनः एक बार सड़कों पर उतरा हुआ हूँ।
हाँ, पुनः सड़कों पे खड़े हुए हैं और कितने लोग आए हैं?
निश्चित रूप से। निश्चित रूप से हमारे साथ करीब हमारे डेढ़ सौ युवा साथी आए और सभी अपना अपना इंटरव्यू दे रहे हैं। अगर आप देख रहे होंगे हमारे जितने भी।
हाँ, तो देखिए कि किस प्रकार से यहाँ पर कई सारे लोग आए हुए हैं। हमने महिलाओं से भी बात करी है, युवा जो है यहाँ पर, आप लोग भी बात करेंगे। कहाँ से आए हैं आप?
हम दिल्ली से आए हैं।
दिल्ली से आए हैं। दिल्ली में किस जगह से?
संगम विहार।
संगम विहार में। यहाँ का आपका है नशे का जिम्मेदार कौन है, सवाल पूछ रहे हैं, सरकार क्यों मौन है? आप लोगों को लगता है सरकार जिम्मेदार है?
हाँ, सरकार है जिम्मेदार।
अच्छा, आपके आसपास मोहल्ले में ऐसा देखा देखते हैं आपकी लोग नशे में ग्रस्त है?
हाँ, बहुत देखे हैं।
हाँ, नशे में पैसे बर्बाद करते हैं माँ बाप को, और घर घर गृहस्थी नहीं देखा जाता किसी को, और ऐसे नशे से बर्बाद हो जाते हैं लोग।
अच्छा, आपने खुद भी देखा है?
हाँ।
अच्छा, कोई एज है उन लोगों की, कोई उम्र है या किसी भी उम्र के लोग?
दस साल के लोग, बारह साल के लोग शराब पीते हुए, गांजा पीते हुए, बीड़ी सिगरेट गुटखा खाते हुए देखा हमने।
तो कोई अड, कोई जगह है जहां वो जाते हैं?
जगह वो जंगल में भी जाते हैं, कभी कभार गली में भी पीते खाते हैं, लुढ़कते रहते हैं, नाली में गिर जाते हैं।
हाँ।
हाँ, लड़ाई करते हैं शरीफ लोगों से, गाड़ी वाड़ी लेके जाते हैं जो उनसे लड़ाई वड़ाई करते हैं वगैरह।
और किस किस प्रकार के नुकसान होते हैं नशा करने से?
नशे करने से नुकसान होते हैं, वो एक्सीडेंट वैक्सीडेंट कर देते हैं। गाड़ी चलती हुई पे कोई शराब पी के जा रहा हो, कोई गाड़ी पे जा रहा हो, शरीफ लोगों को गाड़ी से उड़ा देते हैं शराब पी के, यही बस।
हाँ, तो देखिए हमने कैसे कि, कितने सारे लोगों से बातचीत करी। इनका मोर्चा जो है अभी भी कायम है, क्योंकि इनका कहना है कि देश की राजधानी दिल्ली में जहां केजरीवाल जी ये कह रहे हैं कि बहुत विकास किया गया है, वहीं जो है नशे को बढ़ावा दिया गया है। जो लिकर पॉलिसी आई थी buy one get one free का ऑफर, जो लोग बता रहे हैं कि सबसे घटिया था, क्योंकि इसकी वजह से काफ़ी सारे लोग बिगड़ गए। आप पोस्टर पर देखिए कि इन लोगों की गुहार जो है सरकार से यही है, एक ही मुद्दा एक ही नारा, नशा मुक्त हो देश हमारा। और क्या लगता है कब तक होगा नशा मुक्त, क्योंकि फिलहाल तो नहीं है।
अगर अभी नहीं है, लेकिन सरकार को इसके लिए पहल करना चाहिए, जागरूकता करना चाहिए और नशे के बारे में एक पाठ्यक्रम लाए सरकार, केंद्र सरकार। सरकार से हमारी अपील है कि जो हमारे प्राथमिक या माध्यमिक क्लास के बच्चों को नशा नशे के बारे में एक पाठ्यक्रम हो, जिससे कि लोगों को, बच्चों को नशे से दूर रहने के लिए और नशे से बचने के लिए जानकारी मिले। तो उससे क्या है कि हम कम कर सकते हैं।
अच्छा, आप लोग कब से जुड़े हैं इससे?
करीब दो साल से।
किस किस प्रकार के लोग देखे आपने इसमें जो लोग नशे में ग्रस्त होते
हमने नए नए युवा देखे जो बारह साल के हैं, अठारह साल के हैं, शादीशुदा भी हैं, और कई सारे लोग तो ऐसे होते हैं जो पचास साल के ऊपर के हैं, लेकिन चलने की हालत में नहीं है। बहुत सारे ऐसे होते हैं जिनकी नशे के कारण ही घर बर्बाद होते हैं, लड़ाइयाँ होती हैं, तलाक होते हैं, घर बर्बाद होता है, ज़मीन बेचते हैं। और कुछ लोग ऐसी कंडीशन में आ गए कि उनकी मजबूरी है, अगर नशा नहीं करेंगे तो उनके हाथ पैर काम नहीं करते हैं, चलते नहीं, एक पेट्रोल की तरह हो गए। गाड़ी में जैसे पेट्रोल या इलेक्ट्रिक बैटरी की ज़रूरत होती है, तो वैसे ही लोग हो गए कि जब तक वे सुबह सुबह कुछ अपने अंदर पेट्रोल नहीं डालेंगे तब तक वे चल नहीं पाएंगे, ऐसे हलेंगे।
हैं? अच्छा, अब आप लोगों की क्या मांगे हैं?
हमारी मांगे हैं सरकार सकारात्मक रूप से अपनी पॉलिसीज़ को देखे, चेक करे। ये वही सरकारें हैं हमारे पास जो इस समय तानाशाही की स्थिति में आ गई हैं, एक रात में नोटबंदी कर सकती हैं। तो सकारात्मक रूप से अपनी इन पॉलिसीज़ को देखें कि वो किस तरह से शराब को हमारे समाज में वेलकमिंग साइन बनाती जा रही हैं। जैसे welcome drink होता है ना, आज हर किसी के लिए welcome drink available है, उसको उसकी उपलब्धता को देखें, उसकी उपलब्धता को कम करवाए। और जन जागरूकता तो एक ज़रूरी काम है, हम अपने माध्यम से वो कर रहे हैं। आपने पूछा हम कब कब से कर रहे हैं, सवाल ये नहीं है, सवाल है हम कब तक करेंगे, आखिरी सांस तक। जो लोग हमारे संपर्क में आएंगे हम उन्हें पीने के या शराब के या नशे के विरुद्ध चेतना करवाते रहेंगे।
तो जागरूकता कितनी जागरूकता की कितनी ज़्यादा आवश्यकता है, आप इनकी बातों से ही ये जान सकते हैं। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बेहद शुक्रिया। इस पूरी खबर के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे मुझे बताना बिल्कुल ना भूलें। कैमरा पर्सन तोहिद के साथ ज्योति, national Dastak.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।